नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का astro tak में। मैं हूं राखी मिश्रा और आज हम बात करेंगे बसंत पंचमी के इस महापर्व के बारे में, जिसे मां सरस्वती के प्राकट्य या फिर अवतरण दिवस के रूप में भी मनाया जाएगा। माघ माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है बसंत पंचमी का ये महापर्व और इस बार ये पर्व है 14 फरवरी बुधवार के दिन, जिस दिन श्री गणेश की आराधना भी की जाती है। तो इस दिन बुद्धि, ज्ञान, वाणी और वाद्य यंत्रों की देवी माँ सरस्वती की पूजा आराधना के साथ साथ आपको श्री गणेश की पूजा पाठ और आराधना और मंत्रों का जप ज़रूर करना चाहिए, जिससे आपको माँ सरस्वती के साथ साथ श्री गणेश का आशीर्वाद भी ज़रूर प्राप्त हो। आज हम बात करेंगे कि अपनी राशि के अनुसार इस दिन आपको ऐसी कौन से मंत्र हैं या ऐसी क्या चीज़ें हैं जो ज़रूर करनी चाहिए, जिससे माँ सरस्वती के साथ साथ श्री गणेश का आशीर्वाद भी आपको ज़रूर प्राप्त हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में। तो मेष राशि के जातकों को इस दिन, इस समय पे अपना आ, मन को शांत रखने की ज़रूरत है। आप फुल ऑफ एनर्जीज होते हैं, लेकिन कई बार बहुत ज़्यादा गुस्सा भी करते हैं, एग्रेसिव भी हो जाते हैं। तो इस समय पे बसंत पंचमी के दिन आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप सफ़ेद रंग धारण करें, सफ़ेद रंग के कपड़े पहनें और माँ के इस छोटे से मंत्र एम मंत्र का जप ज़रूर करें और माँ को मीठे चावल का भोग ज़रूर लगाएं। और इसके साथ ही आप चाहें तो सरस्वती कवच का पाठ भी कर सकते हैं। वृषभ राशि की बात की जाए तो वृषभ राशि को दृढ़ शक्ति के लिए जाना जाता है और वो लंबे समय तक चीज़ों को याद करने में उन्हें कई बारी परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। तो इस समय आपको कोशिश करनी चाहिए बसंत पंचमी के दिन कि माँ को आप चंदन का तिलक लगाएं, उन्हें सफ़ेद फूल अर्पित ज़रूर से करें और इसके साथ ही इस दिन आपको दूध का दान ज़रूर करना चाहिए। और अगर हम एक मंत्र की बात करें तो वृषभ राशि वालों को इस दिन ओम एम सरस्वती नमः इस मंत्र का जप ज़रूर से करना चाहिए। मंत्र कम से कम 108 बार आप ज़रूर जाप करें। मिथुन राशि की बात की जाए तो मिथुन राशि को बहुत ही इंटेलिजेंट माना जाता है उनका, लेकिन अपने आप पे कंसंट्रेशन बहुत कम होता है, फोकस कम होता है, कंसंट्रेशन इनका वीक होता है। तो इस समय आपको माँ के सामने बैठ करके सरस्वती कवच का पाठ तो ज़रूर करना चाहिए और उसके साथ ही आप ओम एम इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं और माँ को केसरयुक्त खीर का भोग भी आप ज़रूर लगाएं तो माँ का आशीर्वाद आपको ज़रूर प्राप्त होगा। और इसके साथ साथ आपको श्री गणेश को दुर्वा भी अर्पित ज़रूर करनी चाहिए। बात करेंगे कर्क राशि के बारे में तो कर्क राशि के अंदर एक बहुत ही अच्छी खूबी होती है कि इनकी बुद्धि बहुत तेज़ होती है, पर इसके साथ साथ इतनी चंचल होती है कि जो करना है जब करना है अपने मन का करना है। तो इस समय पे बहुत ज़रूरी है कि आप अपने मन पर कंट्रोल कर पाएँ और उसके लिए आप माँ को खीर अर्पित करें और इसके साथ ही गायत्री मंत्र का माँ के सामने बैठ कर के गायत्री मंत्र का जप ज़रूर करें और इस बात का ध्यान रखें कि गायत्री मंत्र का जप बहुत ही ऊंचे स्वर में नहीं किया जा सकता है। वहीं बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि के जो जातक होते हैं बहुत ही बुद्धिमान, इंटेलिजेंट होते हैं, लेकिन कई बार जल्दबाजी में काम करने के कारण अपनी चीज़ें, अपने काम खुद ही ख़राब कर लेते हैं। तो आपको चाहिए आप माँ सरस्वती के इस मंत्र का जप आप ज़रूर करें। ओम एम सरस्वती एम नमः, इस मंत्र का जप करें और कोशिश करें कि अगर आप किसी बच्चे की, किसी की भी पढ़ाई में उसकी मदद कर सकते हैं तो आपकी शिक्षा में जो भी परेशानियां या अड़चनें आ रही हैं वो दूर ज़रूर होंगी। कन्या राशि की बात की जाए तो कन्या राशि के लोग जो होते हैं इंटेलिजेंट होते हैं, बुद्धि अच्छी होती है, तेज होती है, तीव्र बुद्धि होती है, लेकिन कभी-कभी इसी बात में कन्फ्यूजन में रह जाते हैं कि क्या करें क्या ना करें, या कभी-कभी मन करता है जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो सब कर लें, लेकिन इस समय आपको कोशिश करनी चाहिए कि माँ सरस्वती के सामने बैठ के ओम एम इस मंत्र का जप आप ज़रूर करें। जप की संख्या कम से कम 108 बार तो रखें ही। इसके साथ ही ज़रूरतमंदों को कॉपी किताबों से आप मदद ज़रूर करें तो आपके अंदर जो ये कन्फ्यूजन है ये दूर ज़रूर होगी। अब हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि के लोग कई बारी दिखावे में फंस जाते हैं और कई बारी इसी दिखावे के चक्कर में अपना नुकसान कर लेते हैं। तो इस समय में आपको चाहिए कि आप माँ को सफ़ेद वस्त्र ज़रूर अर्पित करें। इसके साथ ही हो सके तो ब्राह्मणों को सफ़ेद वस्त्रों का दान करें और इसके साथ ही माँ को मीठे पीले चावल का भोग आप ज़रूर लगाएं। वहीं बात की जाए वृश्चिक राशि के बारे में तो वृश्चिक राशि के जो लोग होते हैं बहुत मेहनती होते हैं। डिसीज़न लेकिन उनकी जो होती है डिसीज़न मेकिंग स्किल जो होती है वो कहीं ना कहीं उसमें लैक कर जाते हैं। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप माँ को इस समय पे सफ़ेद फूल अर्पित करें, सफ़ेद फूलों की बनी हुई माला अर्पित करें, उनको रेशमी वस्त्र अर्पित करें और इसके साथ ही आप इस मंत्र ओम एम ह्रीं क्लीं महासरस्वती नमः इस मंत्र का जप आप ज़रूर से करें। धनु राशि के लोग बहुत मेहनती होते हैं, बहुत मेहनत के साथ अपने कामों को करते हैं, लेकिन हर बार उनके किसी भी काम में कोई ना कोई समस्या, जब भी वो अपना कोई नया काम शुरू करते हैं तो कोई ना कोई समस्या उनके सामने ज़रूर खड़ी हो जाती है। तो इस समय पे आपको माँ को पीली मिठाई का भोग ज़रूर लगाना चाहिए, माँ को पीले वस्त्र आप अर्पित करें। इसके साथ ही आप चंदन का टीका भी माँ को लगा सकते हैं और इसके साथ ही आपको चाहिए कि इस दिन, क्योंकि इस बार basant panchami का ये जो दिन है बुधवार के दिन भी है, तो श्री गणेश को भी इस दिन आप आराधना ज़रूर करें, उनके मंत्रों का जप करें और श्री गणेश को दुर्वा अर्पित ज़रूर से करें। तो आपके जो काम के आने में जो अड़चनें आती हैं वो भी दूर ज़रूर होंगी। वहीं बात की जाए मकर राशि के बारे में तो मकर राशि के लोग बहुत ही दृढ़ निश्चयी होते हैं, लेकिन कई बार सही समय पे सही डिसीज़न वो नहीं ले पाते हैं, उसमें चूक जाते हैं। तो इस समय पे आ, आपको चाहिए कि आप माँ के इस मंत्र ओम ऐं का जप ज़रूर करें और इसके साथ ही चावल और चीनी का दान इस समय पे आपको ज़रूर से करना चाहिए। अब हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लोग भी काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, लेकिन कई बार या तो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं या फिर चीज़ों में डिसीज़न लेने में लापरवाही कर जाते हैं। तो आपको कोशिश करनी है कि इस समय माँ को पीला चंदन आप अर्पित करें, ज़रूरतमंदों की उनकी पढ़ाई में, उनकी बुक से, उनकी कॉपीज़ को लेकर के उनकी मदद करें। इस समय एग्ज़ाम का समय है तो आप किसी बच्चे की पढ़ाई में मदद कर सकते हैं, उसे कुछ कॉन्सेप्ट समझने में मदद कर सकते हैं। और इसके साथ इस समय पे आपको अनाज का दान ज़रूर करना चाहिए और माँ सरस्वती को पीले चावल का भोग आप ज़रूर से लगाएं। मीन राशि की बात की जाए तो मीन राशि के लोग बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं, अतः नॉलेज होती है, लेकिन कई बार ही अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता और इस कई बार डिसीज़न लेने में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप माँ को केसर अर्पित करें या फिर केसर युक्त खीर का भोग लगाएं। इसके साथ ही आप माँ को बेसन का लड्डू का भोग भी लगा सकते हैं। माँ को आपको हल्दी या फिर चंदन से तिलक ज़रूर से लगाना चाहिए, जिससे आपके अंदर ये जो नॉलेज है उसका आप समय पर सही इस्तेमाल ज़रूर से कर पाएँ। तो ऐसी ही जानकारी के लिए आप सभी देखते रहिए astro Tak. Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।
astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।